हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 23 सितंबर और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 23 सितंबर 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर अगर नया हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। शुरू करेंगे कल के रिवीजन से। तो कल हम लोगों ने पढ़ा था कि अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया गया, तो शांति दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 21 सितंबर को। इसके अलावा अभी नुआखाई जुहार मनाया गया दोस्तों ओडिशा में। और हम लोगों ने क्या पढ़ा था कल? कल हम लोगों ने पढ़ा था कि आईसीसी ने वनडे विश्व कप 2023 के लिए कौन सा एंथम सॉन्ग रिलीज किया है, तो दिल जश्न बोले रिलीज किया है। इसके अलावा विज्ञान पुरस्कारों की कितनी श्रेणियों के तहत राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार अब दिए जाएंगे, तो चार श्रेणियों में, चार कैटेगरीज में राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार अब दिए जाएंगे। उत्तर प्रदेश सरकार जो है ये व्यापारी कल्याण दिवस के रूप में किस तिथि को घोषित किया है? 29 जून को। 29 जून को ही हम लोग राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस भी मनाते हैं। आईसीएमआर जो है निपाह वायरस के निदान के लिए ट्रूनेट टेस्ट को मंजूरी दी है केरला में। और संयुक्त सैन्य अभ्यास सिम्बेक्स जो है इसका आयोजन ये सिंगापुर में हो रहा है। इसके अलावा कल हम लोगों ने पढ़ा था कि पीएम मोदी जी ने शिव थीम वाले स्टेडियम की आधारशिला रखी है वाराणसी में। भारत ने 10,000 इलेक्ट्रिक बसें लॉन्च करने के लिए अमेरिका के साथ समझौता किया है। और बीसीसीआई ने एसबीआई लाइफ को अपनी अभी 3 वर्षों के लिए अपने ऑफिशियल पार्टनर के रूप में इनको चुना है। और चुनाव आयोग ने युवा मतदाताओं को शिक्षित करने के लिए अभी एक कॉमिक बुक लॉन्च की है चाचा चौधरी और चुनावी दंगल के नाम से। ये टॉप 11 Current Affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है रिवीजन, और वो भी मात्र ही 1 मिनट में। ठीक है, अब बात करेंगे हम लोग aaj ki current affairs की, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि पीडीएफ और क्विज बिल्कुल फ्री में आपको दी जाती है, तो आप जा करके MJT ऐप से इसका फायदा उठा सकते हो रोजाना की रोजाना। और अब वन लाइनर भी शुरू कर दिया गया है। वन लाइनर आपको हमारे व्हाट्सएप चैनल पर दिया जा रहा है। व्हाट्सएप चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आप व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन करिए, फॉलो कीजिए, वहीं पर आपको वन लाइनर डेली रिविजन भेजा जा रहा है। ठीक है, शुरू करते हैं। हाल ही में never too early never too late theme के साथ 21 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 21 सितंबर को दोस्तों मनाया जाता है विश्व अल्जाइमर दिवस, और इस बार के विश्व अल्जाइमर दिवस की थीम है never too early never too late. ठीक है ना, मतलब बहुत जल्दी ना करो और बहुत देर भी ना करो। अल्जाइमर, ये अल्जाइमर रोग के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए, जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। अल्जाइमर क्या होता है? अल्जाइमर बेसिकली दोस्तों एक मानसिक रोग विकार है। इसमें भूलने की, स्मरण शक्ति खो जाने की एक समस्या आती है। अल्जाइमर रोग से अमूमन देखा जाता है कि बुजुर्ग जो होते हैं उनको ये बीमारी होती है। 65-70 साल के ऊपर के जो हो जाते हैं, अक्सर देखते होगे आप, सुनते होगे कि वो चीजों को भूलने लगते हैं। तो लेकिन अब वही चीजें बच्चों में भी देखने को मिल रही है कहीं कहीं पर। तो अल्जाइमर रोग से जो पीड़ित होते हैं, तो इसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये दिवस है। और इस बार की थीम भी देखो, never too early never too late का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि बहुत जल्दबाजी भी ना करें कि अगर हल्का फुल्का चीजें को भूल रहा है कि हम ये पेन कहाँ रखें। जैसे कभी-कभी मैं भी होता है कि मोबाइल हाथ में लेकर के मोबाइल ढूंढ रहा होता हूँ, तो ये सब पे ऐसा नहीं है कि जाके उसको डॉक्टर से मिलवा दो कि अल्जाइमर रोग हो गया है इसको। ऐसा ना करो, बहुत जल्दी भी ना करो और बहुत देर भी ना करो।
मतलब अगर कोई इससे भूलने की बीमारी है किसी को और लगातार चीजें भूल रहा है, बहुत सारी चीजें भूल जा, जा रहा है, गलती करने के बाद भूल जाता है कि मैंने क्या किया, तो ऐसे लोगों के लिए देर भी ना करो, इलाज करवाओ, ठीक। अब देखो इसी दिन दो और दिवस मनाए गए हैं, इनको भी मैं यहीं पर बता दे रहा हूं क्योंकि अलग से इसका क्वेश्चन लेने का कोई मतलब है नहीं, यहीं पर मैं इसको भी एडजस्ट कर दे रहा हूं। जैसे विश्व रोज दिवस, वर्ल्ड रोज डे, ये दोस्तों मनाया जाता है 22 सितंबर को, है ना, 22 सितंबर को भी मनाया जाता है और विश्व गैंडा दिवस भी मनाया जाता है 22 सितंबर को। तो ये दोनों दिवस भी मैंने ले लिया, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस केवल दिवस दिवस के रूप में है, तो अगले दिन इसको फालतू में लेने का कोई मतलब था नहीं, मैंने कहा यहीं पर लेकर के कवर करते हैं। रोज दिवस, अब देखो ये रोज दिवस जो है ना, बहुत सारे लोग आज और बहुत सारी वेबसाइट भी, चैनल को तो छोड़ो, बहुत सारी वेबसाइट भी आपको इसको गुलाब दिवस लिखेंगे हिंदी में, लेकिन वो हो जाएगा गलत। ये विश्व रोज डे है, विश्व गुलाब दिवस नहीं है, गलती से भी मत करना, ये गुलाब देख करके मत जाना। विश्व रोग दिवस, रोज दिवस बेसिकली एक छोटी लड़की की कहानी है और मैंने इसको हर बार बताया है, हर साल बताया है जब जब आता है। एक छोटी सी लड़की थी, बच्ची थी, कैंसर रोग से पीड़ित थी और वो हॉस्पिटल में बाकी जो कैंसर के पेशेंट हुआ करते थे उनको जा जा करके गुलाब दिया करती थी। हालांकि वो बच्ची को बचाया नहीं जा सका, उसकी मृत्यु हो गई, लेकिन उसका नाम था रोज, रोज करके, मैरी रोज या ऐसे करके कुछ नाम था उसका, रोज पड़ता था उसके नाम में। इसी वजह से कैंसर अवेयरनेस के लिए उसी के नाम पर यह दिवस डिसाइड किया गया है, ठीक है ना। लेकिन ये रोज देख करके दुख तो ये होता है कि हिंदी वाली जितनी भी वेबसाइट है वो विश्व गुलाब दिवस इसको घोषित करती हैं, गुलाब दिवस नहीं है, याद रखना। उस लड़की की याद में ये मनाया जाता है कैंसर पीड़ितों के प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए। दूसरा आप बात करेंगे यहाँ पर राइनो डे यानी गैंडा दिवस। तो गैंडा दिवस के बारे में यहाँ पर ये अवेयरनेस फैलाने के लिए 22 सितंबर को मनाया जाता है। अच्छा, गैंडा दिवस से याद आया, मैंने आपको बताया था कि राइनो टास्क फोर्स गठन किया था, किसने? बिहार गवर्नमेंट ने राइनो टास्क फोर्स गठन किया था बिहार गवर्नमेंट ने, यह भी याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और सबसे ज्यादा गैंडे कहाँ पाए जाते हैं भारत में? तो आप बताएंगे भारत में सबसे ज्यादा असम में पाए जाते हैं, और असम में सबसे ज्यादा कहाँ पाए जाते हैं? काजीरंगा नेशनल पार्क में। काजीरंगा नेशनल पार्क में ना एक सींग वाले गैंडे बहुत ज्यादा फेमस है, काजीरंगा, काजीरंगा नेशनल पार्क में। याद रखना ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं और यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है ना। असम में भारत में सबसे ज्यादा गैंडे पाए जाते हैं। आगे बढ़े, अब ये दिवस है, आज रिवाइज कर लेंगे हम लोग। 2 सितंबर को मनाया गया था विश्व नारियल दिवस, 5 सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया गया, सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की जयंती पर मनाया जाता है। 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस, 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा 8 सितंबर को विश्व फिजियोथेरेपी दिवस, 9 सितंबर को विश्व ई वाहन दिवस, 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस, सुसाइड प्रिवेंशन डे इंपॉर्टेंट है। हिंदी दिवस मनाया जाता है 14 सितंबर को और इंजीनियर्स डे मनाया जाता है 15 सितंबर को एम विश्वेश्वरैया जी की जयंती के अवसर पर। 15 सितंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाते हैं, इंटरनेशनल डेमोक्रेसी डे बहुत इंपॉर्टेंट ये भी, और विश्व लिम्फोमा जागरूकता दिवस भी मनाते हैं। 16 सितंबर को विश्व ओजोन संरक्षण दिवस, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसकी थीम भी याद रखना, थीम सहित पूछी जाती है।
17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया गया। 18 को विश्व बांस दिवस मनाया गया, वर्ल्ड बम्बू डे। 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस और 21 सितंबर को ही विश्व अल्जाइमर दिवस मनाया गया। बाकी 22 सितंबर को मैंने आपको बताया गैंडा दिवस और रोज दिवस। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पीएम नरेंद्र मोदी जी ने 26 जनवरी 2024 को गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में किसको आमंत्रित किया? तो देखो, गणतंत्र दिवस होता है ना 26 जनवरी, गणतंत्र दिवस समारोह भी चलता है, 24 जनवरी से शुरू होता है और 31 जनवरी तक चलता है। ये 24 जनवरी नहीं, अब ये 23 जनवरी से शुरू हो गया है। ये पहले 24 जनवरी से मनाया जाता था, फिर इसको एक दिन और पहले करके 23 जनवरी से समारोह 31 जनवरी तक किया गया। ये क्यों बताई जा रही हैं चीजें? क्योंकि 23 जनवरी को होता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती, जिनके अवसर पर हम लोग मनाते हैं पराक्रम दिवस। तो ये पराक्रम दिवस से शुरू होकर के 31 जनवरी तक मनाया जाता है गणतंत्र दिवस का समारोह, जिसमें बहुत प्रकार के इवेंट्स होते हैं। राजघाट पर ये सारे इवेंट्स होते हैं, झांकियां निकलती हैं राज्यों की, झांकियों को पुरस्कार भी दिया जाता है। पिछली बार वाला उत्तराखंड ने पुरस्कार जीता था मानसखंड के लिए, ठीक है, अपना मानसखंड थीम पर लॉन्च किया था। और एक अतिथि भी बुलाया जाता है। अतिथि जो बुलाया जाता है वो हर साल बुलाया तो जाता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि कुछ दिक्कत आ जाती है, कैंसिल हो जाता है टूर या कुछ भी हो सकता है। जैसे दो साल अभी कोविड महामारी के कारण नहीं आया था कोई, 2021 में और 2022 में। 2023 में आए थे अब्दुल फताह अल सीसी, जो कि मिस्र के प्रेसिडेंट हैं। और 2024 के लिए यहाँ पर पीएम मोदी जी ने इनवाइट किया है जो बाइडन को, ठीक है, बुढ़ऊ दादा को इनवाइट किया गया है जो बाइडन को गणतंत्र दिवस के समारोह में। ये अमेरिका के राष्ट्रपति हैं। अगर ये एक्सेप्ट कर लेते हैं इंडिया का इन्विटेशन, तो ये अमेरिकी प्रेसिडेंट होंगे सेकंड नंबर के, जो गणतंत्र दिवस पर आएंगे मुख्य अतिथि के रूप में। इससे पहले बराक ओबामा आए थे 2015 में, याद होगा आपको। अब ये आ जाएंगे अगर मान लो, ठीक है, वैसे तो ये चुनाव लगा है इनके यहाँ भी, तो आएंगे जरूर, है ना, इनको भी तो वोट चाहिए। और जानते हैं इंडिया की कम्युनिटी वहां पर भी बहुत ज्यादा है। तो फिलहाल ये अगर आते हैं तो ये दूसरे अमेरिकी प्रेसिडेंट होंगे बराक ओबामा के बाद। 2023 में आए थे अब्दुल फताह अल सीसी, 2021 और 22 में कोई नहीं आया था, ठीक है। और इससे पहले कौन-कौन कब कब आया था ये भी लिस्ट यहाँ पर दे दी गई है। जैसे आपको लास्ट के दो तीन याद रखना है, बहुत ज्यादा नहीं जाना है। 2020 में आए थे जैर, जैर बोल्सोनारो, ब्राजील के राष्ट्रपति। 2019 में आए थे साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट सिरिल रामाफोसा। 2018 में आए थे सभी 10 आसियान देशों के नेता आए थे। 2017 में अबू धाबी के महाराज शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान आए थे, चल बसे हैं अब तो। और उसके बाद ऐसे ऐसे इससे पहले के आए हुए थे, इन्विटेशन इनको भेजा गया था तब, ठीक है। चलो, तो 2015 में बराक ओबामा आए थे। आगे बढ़ें, भारतीय ओलंपिक संघ ने एशियाई खेलों के उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक के रूप में किसे चुना है? तो देखिए, भारतीय ओलंपिक संघ ने एशियन गेम्स के उद्घाटन समारोह में ना ध्वजवाहक के रूप में चुना है दो व्यक्तियों को, एक हरमनप्रीत सिंह को और एक लवलीना बोरगोहेन को। इन दोनों को चुना गया है। देखो, ये जब पिछला वाला जो ओलंपिक हुआ था तभी से ये प्रथा शुरू हो गई है और चल रही है कि दो लोगों को भेजा जाता है फ्लैग बियरर के रूप में, एक इंडियन टीम्स के लिए, मेंस टीम्स के लिए, एक विमेंस टीम्स के लिए। तो मेन टीम का प्रतिनिधित्व करेंगे ये उद्घाटन समारोह होता है तो उद्घाटन समारोह में ना सभी देश के जो खिलाड़ी होते हैं वो एक पंक्ति में चलते हैं, उनका राष्ट्रगान गाया जाता है, ध्वज लेकर के चलते हैं, है ना। तो जो ध्वज पकड़ा होता है उसे कहते हैं ध्वजवाहक, वो अपनी टीम का नेतृत्व कर रहा होता है, तो वही होता है फ्लैग बेयरर। तो ये पुरुष टीमों को के लिए लेके चलेंगे और ये महिला टीम के लिए लेके चलेंगे। अब ऐसा नहीं है कि दोनों टीमें अलग अलग जाएंगी इंडिया की, साथ में ही रहेंगे, मतलब दोनों लोग साथ साथ में लेकर के चलेंगे। तो ये दोनों रहेंगे। ये कांस्य पदक जितवाए थे ओलंपिक में। तो अभी एशियन गेम्स हो रहा है। एशियन गेम्स कहां पर? चाइना के हांगझो में हो रहा है। कई दिनों से मैं बता रहा हूं, यहां से क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, है ना। तो ये चाइना के हांगझो में हो रहा है। आप मुझे कमेंट करके आज बताओगे ये कौन सा संस्करण है। यहां लिख तो नहीं दिया है मैंने, नहीं लिखा गया है। आप बताइए कौन सा संस्करण है। मैं कई बार बताया हूं, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। पिछला संस्करण हुआ था जकार्ता में, अभी यहां पर हो रहा है, ठीक है ना, चाइना के हांगझो में। होना था 2022 में, लेकिन ड्यू टू कोविड नाइनटीन वन साल के लिए पोस्टपोन किया गया है। और ये देखो, ये सारी चीजें हो गई हैं। भारतीय टीम का स्पॉन्सर अमूल है, भारतीय टीम को अमूल ने स्पॉन्सर किया हुआ है जो गई हुई है। इतना क्लियर है। अब और क्या जान सकते हैं, यहाँ से लिंक कर सकते हैं, ओलंपिक गेम लिंक कर सकते हैं। ओलंपिक्स की अगर बात करें, ओलंपिक की अगर बात करें तो टोक्यो ओलंपिक हुआ था 2020 में, 2021 में हुआ था हालांकि, लेकिन कहा जाएगा 2020 में टोक्यो ओलंपिक जो हुआ था उसमें भारत ने कितने मेडल जीते हैं, भूल तो नहीं गए हो, 7 मेडल जीते हैं। एक तो था गोल्ड नीरज चोपड़ा ने जीता था, और 2 सिल्वर था, 2 सिल्वर, एक गोल्ड 2 सिल्वर और, और 4 थे अपने ब्रॉन्ज मेडल, ठीक है ना। ये सब याद रखना, भूलना मत, यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ओलंपिक 4 साल के लिए इंपॉर्टेंस रखता है, तो 4 साल में कभी भी पूछा जा सकता है, है ना। भारत रहा था 48वें स्थान पर। अगला, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की मेजबानी किस देश के द्वारा की जाएगी? देखो यहाँ पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप की बात की जा रही है। आईसीसी का जो वनडे वर्ल्ड कप है वो 5 अक्टूबर से अभी शुरू हो रहा है, है ना। लेकिन ये टी ट्वेंटी विश्व कप की बात की जा रही है और ये टी ट्वेंटी विश्व कप इस बार अमेरिका में और वेस्ट इंडीज में खेला जाएगा। चौंक गए? बिल्कुल, यही है नया टाइट प्लस। अमेरिका में कभी नहीं हुआ है मैच, इतना बड़ा इवेंट पहली बार हो रहा है। अमेरिका में होगा और वेस्ट इंडीज में, दोनों मिलकर के इसकी मेजबानी करेंगे संयुक्त रूप से। वो भी अमेरिका के बड़े-बड़े शहरों में खेला जाएगा, न्यूयॉर्क जैसे सिटीज में खेला जाएगा, क्योंकि जान रहे हो सब लोग चाह रहे हैं ना, क्योंकि स्पोर्ट एक ऐसा इवेंट होता है जो टूरिज्म को बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करता है। यही वजह से देख रहे हो ना, खाड़ी देश जितने हैं सब मेजबानी अपना खुद बिडिंग प्रक्रिया में जीत करके ले जा रहे हैं, खूब पैसा उड़ा रहे हैं, लेकिन मेजबानी उनको चाहिए किसी न किसी तरीके से, क्योंकि मेजबानी जब अगर एक टीम की हो गई ना, एक खेल की हो गई इवेंट, बड़े इवेंट की, बहुत ज्यादा टूरिज्म बढ़ जाता है। चलो तो 2024 का ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा। चलो तो बताओ 2022 वाला किसने जीता है? 2022 वाला इंग्लैंड ने जीता है। इंग्लैंड अभी टाइम पर दोनों चैंपियन है। 2022 का ये जो टी ट्वेंटी हुआ था इसका भी चैंपियन है, और जो ओडीआई हुआ था 2019 का, क्योंकि ये 4 साल पर होता है भाई, तो इसका भी यही विजेता है, इंग्लैंड ही। तो इंग्लैंड पहली ऐसी टीम है दुनिया की जो दोनों की संयुक्त विजेता है, दोनों को आप याद रखेंगे, है ना। पहली बार ऐसा हुआ है कि दोनों का एक साथ विजेता कोई चल रहा हो, चैंपियन चल रहा हो। फिलहाल 2023 का 2023 का आईसीसी विश्व कप होने जा रहा है, आईसीसी वर्ल्ड कप होने जा रहा है, ठीक है। ये कहाँ होगा? इंडिया में होगा, इंडिया मेजबानी करेगा। 5 अक्टूबर से लेकर के ये 19 नवंबर तक चलेगा। क्लियर है? 5 अक्टूबर से 19 नवंबर तक इसका आयोजन किया जाएगा और इसके शाहरुख खान बनाए गए हैं brand ambassador, Mahindra and Mahindra इसके बनाए गए हैं टाइटल स्पॉन्सर, है ना। आईसीसी के द्वारा ये हो रहा है आयोजन। चलो आगे, ये बाकी डिटेल मैंने आपको सब बता चुका हूं, कोई चीज छूटा नहीं है, सब कुछ हो गया है। आगे बढ़ते हैं। वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन का चौदहवां संस्करण कहाँ हुआ है? तो देखो ग्लोबल स्किल समिट, इसका चौदहवां संस्करण जो है ना ये नई दिल्ली में हुआ। कहां पर? नई दिल्ली में हुआ। आगे बढ़ूं इससे पहले आप बाकी की चीजों को जान लो जो जो ऑप्शंस में है। जैसे जकार्ता, जकार्ता में अभी आसियान समिट हुई, आसियान समिट हुई है कि नहीं? कौन सी समिट हुई? फोर्टी थर्ड, तिरालीसवां आसियान सम्मेलन हुआ। हिरोशिमा में जी सेवन समिट हुआ था, जी सेवन समिट हुआ था, याद है? चलो नई दिल्ली में जी ट्वेंटी हुआ था, जी ट्वेंटी हुआ और ये भी हुआ, ठीक है। इसके अलावा जोहान्सबर्ग में, जोहान्सबर्ग में ब्रिक्स समिट हुई थी, ब्रिक्स समिट हुई थी, याद है ना, साउथ अफ्रीका में जोहान्सबर्ग में। अब यहां पर आते हैं इसकी ग्लोबल स्किल समिट 2023। स्किल मतलब कि स्किल के लिए यानी कि कौशल के लिए, विकास के लिए ये समिट है, फिक्की के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, ठीक है। 20-21 सितंबर को 2023 में ये नई दिल्ली में आयोजन इसका किया गया। इसकी थीम क्या रखी गई थी? बिल्डिंग स्किल, एम्पावरिंग यूथ और क्रिएटिंग फ्यूचर, ठीक है। यहां पर भी मैंने लिख दिया है, आप इसको पढ़ सकते हैं, building skill, empowering youth and creating a future, okay, New Delhi में। अगला, हाल ही में असम सरकार ने युवाओं के सशक्तिकरण और आत्मनिर्भरता के लिए कौन सा अभियान शुरू किया? तो असम सरकार ने अभी हाल ही में मुख्यमंत्री आत्मनिर्भर असम अभियान शुरू किया है। ये किसके लिए? युवाओं के सशक्तिकरण और आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने के लिए। इसके तहत ये करेंगे क्या? इसके तहत ये कर रहे हैं कि दो साल तक दो दो लाख रुपए दो लाख युवाओं को दिए जाएंगे। फिर से सुनो, दो साल तक के लिए दो लाख युवाओं को दो दो लाख रुपए दिए जाएंगे, जिससे वो अपना कुछ भी जो स्टार्टअप करना हो तो स्टार्टअप या कोई भी स्किल अपना करके शुरू करना हो वो कर सकते हैं और आत्मनिर्भरता को बढ़ावा मिलेगा। लेकिन ऐसा नहीं कि पैसा मिला लेके भाग जाएंगे सब। पहले इनको एक महीने के लिए प्रशिक्षण दिया जाएगा, ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाएगा, ट्रेनिंग दी जाएगी प्रॉपर, उसके बाद पूरा डाटा पूरा सब कुछ लिया जाएगा कि क्या करने वाले हो, क्या सोच है तुम्हारी, ये सब की टेस्टिंग करके तब उनको सिलेक्ट किया जाएगा और सिलेक्ट करने के बाद ही ये दिए जाएंगे। तो ये असम की योजना है, मुख्यमंत्री आत्मनिर्भर असम अभियान। क्लियर? असम आया है, असम को आप यहाँ पर देख लो। असम यहाँ पर पूर्वोत्तर एक राज्य है और ये यहाँ पर ना सभी राज्यों से अपना बॉर्डर शेयर करता है, तो आपको किसी राज्य को याद करने की जरूरत ही नहीं है कि किससे अपना बॉर्डर लगाता है, ये सबसे लगाता है बॉर्डर इधर। एक्चुअली में सभी राज्य इसी से अलग हुए हैं धीरे धीरे अल्टीमेटली करके। देखो असम के हेमंत विश्व शर्मा बीजेपी पार्टी से सीएम है। अभी इनको सिंगापुर में अवार्ड मिला था, सिंगापुर के द्वारा इनको अवार्ड दिया गया था, अभी कुछ दिन पहले मैंने बताया था आपको। यहाँ के गवर्नर है गुलाब चंद्र कटारिया, इनका नाम आपको याद रखना है, गुलाब चंद्र कटारिया। दिसपुर यहाँ की राजधानी है। यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर शिवसागर झील है, तमरंगा झील है, डिगबोई झील है, बहुत इंपॉर्टेंट है डिगबोई झील, दिपोर झील है, सोनबिल है, दहिंग लेक है। यहाँ पर सात नेशनल पार्क। इसके लिए मैंने नेशनल पार्क को याद कराने के लिए बिल्कुल तुलसीदास जी की थीम पर एक दोहा सुनाया था, अगर आपको याद हो, ट्रिक है, बहुत ही अच्छी शानदार ट्रिक है। सातों के साथ नेशनल पार्क आपके तैयार हो जाएंगे। यहाँ पर नाम लिखे गए हैं, मैं दोहा आपको पढ़ करके बता रहा हूं, आप लोग बैठ करके डिकोड कर लेना, ठीक है। असम के डिब्रूगढ़ से काजी राम के मानस आए, राम नाम ले करके औरंगजेब को दहिंग पटकाए, ठीक है, याद रखना। चलो, इसके अलावा बिहू नृत्य यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, भोरताल नृत्य होता है, खंबालिम होता है, सातरिया, सातरिया भी यहीं का होता है, याद रखना ये भी, ठीक है। इसके अलावा और, और तैंतीस जिले यहाँ पर हैं। देखो तैंतीस जिले नहीं है अल्टीमेटली, देखो यहाँ पर बढ़ चुके हैं, इकतीस जिले थे और चार जिले नए बने हैं। अब यहाँ पर जिलों की संख्या हो गई है पैंतीस, तो तैंतीस नहीं है यहाँ। एक सौ छब्बीस विधानसभा सीटें हैं, लोकसभा में चौदह और राज्यसभा में सात सीट यहां से जाती है। अगला, दुनिया की सबसे मुक्त अर्थव्यवस्था कौन बनी? वर्ल्ड फ्रीएस्ट इकोनॉमी कौन बन गई है? तो वो बन गई है दोस्तों सिंगापुर। एक्चुअली में ना सिंगापुर पहली बार देखो यहां पर टॉप पर आया। हांगकांग जो है ये तिरपन साल से, तिरपन साल से ये टॉप पर चल रहा था, टॉप पर था हांगकांग, और ये पहली बार सिंगापुर जो है ये इनको पीछे कर दिया है हांगकांग को, तो इनकी सत्ता खत्म हो गई है। तो यहाँ पर देखो, अच्छा एक चीज और, ये जो इंडेक्स है ना, ये जो इंडेक्स है, मैं आपको इकोनॉमिक फ्रीडम बता रहा हूँ, इकोनॉमिक फ्रीडम रैंकिंग बता रहा हूँ, जो ये इंडेक्स, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है ना, कौन सी वेबसाइट है इसका, फ्रेसर इंस्टीट्यूट, इसके द्वारा जारी की गई है। कंफ्यूज मत होना बाई मिस्टेक, मतलब बहुत टाइम इसको लगा मुझे ढूंढने में, क्योंकि जो दूसरा जो रैंकिंग है वो जारी किया गया है उसमें इंडिया की रैंक एक सौ इकतीसवीं बताई जा रही है, लेकिन इस वाले में सतासी रैंक पर इंडिया है। तो यहाँ पर जो ये जारी की गई है, ये जारी करता है फ्रेसर इंस्टीट्यूट, और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर जाकर के स्क्रीनशॉट लिया गया है होम पेज से ही। तो सतासीवीं रैंक पर भारत है और टॉप पर देखो सिंगापुर आ गया है, सेकंड पर हांगकांग है, थर्ड पर स्विट्जरलैंड है। जो मैं बता रहा हूं दूसरी वाली जो रैंकिंग आई है उस वाली रैंकिंग में सेकंड पर आपको स्विट्जरलैंड दिखेगा, फर्स्ट पर सिंगापुर उसमें भी है, है ना, और उसमें भारत की रैंक एक सौ इकतीसवीं है, लेकिन वो वाला सही नहीं मानना है। ओके चलो, तो यहाँ पर भी वही सारी चीजें हैं। ये इसे कहते हैं हम लोग इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2023। तो ये इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2023 है और फ्रेजर इंस्टीट्यूट के द्वारा ये जारी किया गया था। क्लियर, भारत छियासी स्थान पिछली बार था, इस बार सतासीवें स्थान पर है। अगला, हाल ही में किसे नॉर्मन बोरलॉग फील्ड अवार्ड 2023 के लिए विजेता चुना गया? तो नॉर्मन बोरलॉग, देखो नॉर्मन बोरलॉग ये थे कौन, पहले तो ये कमेंट करके बता दो। 2023 के लिए इनको विजेता चुना गया है किसे? ये नॉर्मन बोरलॉग फील्ड अवार्ड से स्वाति नायक को चुना गया है। स्वाति नायक जो है ना, ये है ओडिशा की।
उड़ीसा की रहने वाली हैं और ये साइंटिस्ट हैं। इन्होंने जीता है ये पुरस्कार। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, Odisha scientist doctor Swati Nayak wins prestigious Norman Borlaug field award. Norman Borlaug याद आया? विश्व में हरित क्रांति के अगर, अगर जनक पूछा जाए, भारत में तो आप जानते हो ना स्वामीनाथन, लेकिन विश्व में अगर पूछा जाए हरित क्रांति के जनक कौन है, विश्व में हरित क्रांति के जनक, क्रांति के जनक तो यही हैं, ठीक है ना, के जनक यही हैं। तो ये हैं स्वाति नायक जो हैं, ये कृषि और खाद्य उत्पादन के क्षेत्र में इनका जो योगदान रहा है, एक्चुअली में इन्होंने सीड्स विदाउट बॉर्डर्स नाम का एक अंतर्राष्ट्रीय जो बीज नीति समझौता है उसको बनाने में, तैयार कराने में अपना कंट्रीब्यूशन दिया था, अपना अहम योगदान दिया था। इस वजह से इनको इनके योगदान के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। इंपॉर्टेंट पुरस्कार है, याद रखना। हाल ही में सर्बिया के बेलग्रेड में विश्व चैंपियनशिप 2023 में अंतिम पंघाल ने कौन सा पदक जीता? तो देखो सर्बिया के बेलग्रेड में विश्व चैंपियनशिप चल रहा है, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप। कुछ दिन पहले मैंने आपको क्वेश्चन लेकर के बताया हुआ था, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप यहाँ हो रहा है, है ना, भारतीय टीम गई हुई है। तो भारत के लिए पहला मेडल भी आ चुका है। पहला मेडल ब्रॉन्ज मेडल के रूप में आया और पहला मेडल किसने जीता? अंतिम पंघाल ने। देखो पहला मेडल जो होता है ये हमेशा के लिए इंपॉर्टेंट होता है, पहला मेडल जो होता है ये हमेशा के लिए इंपॉर्टेंट होता है, बिल्कुल पहले प्यार की तरह। तो अंतिम पंघाल जो है ये विश्व चैंपियनशिप में पहला मेडल जीते हुई हैं। ये है अंतिम पंघाल कुश्ती हैं, ध्यान रखना। अंतिम पंघाल और अमित पंघाल में दोनों में अंतर है, दोनों में कंफ्यूज मत होना। अमित पंघाल बॉक्सर हैं, अंतिम पंघाल जो है ये महिला है और ये आ, कुश्ती हैं, रेसलर है, ठीक है ना, कुश्ती की खिलाड़ी हैं। तो तिरपन किलोग्राम की वर्ग में इन्होंने कांस्य पदक जीता है, है ना। विश्व कुश्ती चैंपियनशिप ये हो रहा है सोलह से चौबीस सितंबर तक। अभी और मेडल आएंगे, अभी इंडियन टीम में और भी लोग गए हुए हैं तो और मेडल जीतेंगे। अगला बाईस से चौबीस सितंबर तक वहां पर कहां पर तीन दिवसीय नदी उत्सव शुरू किया गया? तो देखो बाईस से चौबीस सितंबर के बीच में तीन दिवसीय नदी उत्सव आयोजित हुआ नई दिल्ली में। नदी उत्सव इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण उत्सव है। ये चौथा संस्करण है इसका, इस बार का इसका चौथा संस्करण है, ठीक है ना, चौथा नदी उत्सव है। तो बाईस से चौबीस सितंबर तक ये आयोजित हो रहा है। ऑब्वियस सी बात है, नदी कल्चर को बढ़ावा देने के लिए, नदियों को स्वच्छ रखने के लिए, नदियों के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए और उसके महत्व के बारे में बताने के लिए ये मनाया जाता है उत्सव, है ना। तो शुरुआत इसकी दो हज़ार अठारह में हुई थी, इस बार चौथा संस्करण है। दो हज़ार अठारह में कहां पर हुआ था पहला पहला वाला? तो पहला वाला आप बताएंगे नासिक में हुआ था। नासिक गोदावरी नदी के किनारे बसा शहर है, याद रखना इंपॉर्टेंट है। नासिक से ही कौन सी नदी निकलती है? गोदावरी नदी नासिक से ही निकलती है, है ना। इसके अलावा विजयवाड़ा में हुआ था अगला संस्करण, यानी दो हज़ार उन्नीस वाला दूसरा संस्करण, ये कृष्णा नदी के किनारे है। और इसके अलावा मुंगेर में, मुंगेर जो कि गंगा नदी के किनारे है, इसके यहाँ पर हुआ था तीसरा संस्करण। तो ये हुआ चौथा संस्करण। ओके, तो ये तो थे दस क्वेश्चन आज के टॉप टेन क्वेश्चन। कम से कम समय में कोशिश किया गया है ज्यादा से ज्यादा कंटेंट देने का। आपको अगर ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करके हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं।
टेलीग्राम ग्रुप आप इसको ज्वाइन कीजिए, क्योंकि टेलीग्राम चैनल जो है ना, इसी चैनल पर जो शाम वाली लाइव क्लास होती है जिसमें जनवरी से लेकर के सितंबर तक का आपका रिवीजन कराया जा रहा है लाइव क्लास के माध्यम से, आप में से जितने भी लोग जिनका एग्जाम लगा हुआ है अक्टूबर में या नवंबर में, वो सभी लोग उस सीरीज को जरूर फॉलो करें। डेली शाम को लाइव में जुड़े क्लास में, और अभी तक पिछली क्लासेस को नहीं देखे हो जाकर के प्लेलिस्ट में देख लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। समझ लो जनवरी से लेकर के आपका पूरा निचोड़ का आपका रिवीजन कराया जा रहा है, कहीं पर कोई भी पेड कंटेंट लेने की जरूरत नहीं है करंट अफेयर के लिए, अगर आप उस सीरीज को पूरा अच्छे से फॉलो कर लेते हो तो। तो आप जो है शाम वाली लाइव क्लास की प्लेलिस्ट बनी हुई है, सारी क्लासेस देख डालिए, है ना। और जितना अब जो आगे आने वाली है उसके लिए शाम को छह बजे जुड़िए और उसकी पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाएगी। पीडीएफ सभी की सभी आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर के MJT education सर्च करना। लास्ट डे मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था कि महिला आरक्षण बिल जो लॉन्च किया गया, अभी लागू किया गया, जो दोनों सदनों में पास हो चुका है, अब ये बिल अधिनियम बन गया है, इसका नाम क्या रखा गया है? नारी शक्ति वंदन अधिनियम। भारत का पहला स्काई वॉक ब्रिज किस राज्य में स्थित है? तो ये है सिक्किम में। चलो आज आपको क्या बताना है, आज आपको बताना है विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कौन सा है। बहुत इजी क्वेश्चन है, आप सब बता लोगे, मुझे पता है। बीसीसीआई के घरेलू मैचों के लिए टाइटल स्पॉन्सर कौन है, ये बता दीजिएगा। दोनों क्वेश्चंस के बारे में जो भी पता हो उसके बारे में कोशिश करना डिटेल से डिटेल कंटेंट लिखने का, जिनका ज्यादा डिटेल होगा उनको मैं दूंगा हर्ट, बाकी लोग भी जो डिटेल में लिखते हैं उनके वीडियो, उनके कमेंट को लाइक जरूर कर दिया करो। Thank you so much for watching, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।